Hi everyone, welcome back to our channel only veg Rasoi. I hope you all are well. तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ आलू और Methi की सब्ज़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये बहुत ही फटाफट से बन जाती है और जितना आसान इसे बनाना है उससे कई ज़्यादा ये टेस्टी और हेल्दी होता है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। I am sure आपकी पूरी फैमिली को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी आप सभी को पसंद आती है तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। आलू और Methi की सब्ज़ी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले Methi लिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, मैंने ना Methi को तीन से चार बार अच्छे से पानी से वॉश कर लिया। इसके बाद मैंने इसे कट किया। इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि आप Methi को पहले वॉश करें, इसके पत्ते को, इसके बाद ही आप उसे कट करें। कट करने के बाद हमें इसे वॉश नहीं करना है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे तीन से चार बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, जिसके छिलके को हटाकर और मैंने इसे कुछ इस तरह से हल्के बड़े पीसेस में कट किया हुआ है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया हुआ है और इसमें मैं सबसे पहले ऑयल ऐड कर रही हूँ। लगभग तीन से चार बड़े चम्मच मैंने इसमें ऑयल ऐड कर दिया। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल दिया। इसे हल्का सा क्रैकल करेंगे। इसके बाद मैं इसमें अदरक, हरी मिर्च और जीरा का पेस्ट ऐड कर दे रही हूँ। इसमें ना मैंने हल्का सा जीरा डाल के इसे कूट दिया। इससे क्या होता है ना, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। इसे ना हमें हल्का सा भून लेना है ताकि अदरक का कच्चापन निकल जाए। और जब ये हल्का सा भुन जाएगा, इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ आलू, जो हमने कट करके रखा हुआ था। आलू डाल देने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसमें हमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है। और अब हमें आलू को भूनना है। पूरी तरीके से इस वक्त नहीं भुनेंगे, इसमें थोड़ा सा कच्चापन रहने देंगे। जब हम आगे Methi डालेंगे तब वो पक जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आलू को भून लिया है। इस टाइम पर मैं इसमें Methi डाल दे रही हूँ। फ्रेंड्स, ध्यान रखिए कि आप Methi को ना बिल्कुल बारीक कट करें। और Methi को डाल देने के बाद इसमें मिला देंगे और साथ ही में थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। शुरुआत में हमने नमक थोड़ा सा ऐड किया था, तो अब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। और अब इसे ज़्यादा नहीं, बस चार से पाँच मिनट के लिए ना मैंने इसे भुना और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, भुन जाता है फटाफट से। और इसके बाद मैं इसमें थोड़े थोड़े से मसाले ऐड कर दे रही हूँ, ज़्यादा मसाले ऐड नहीं कर रही हूँ। आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर दिया, थोड़ा सा मैंने इसमें जीरा पाउडर, थोड़ी सी मैंने इसमें धनिया पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर ऐड कर दी है। आप जो भी मसाले यूज़ करते हो वो आप थोड़ा थोड़ा ऐड कर दें। इसके साथ ही एक मीडियम साइज़ का टमाटर था, जिसे मैंने कट करके ऐड कर दिया। इसमें टमाटर बहुत ही अच्छा लगता है, तो फ्रेंड्स आप ज़रूर ऐड करें। इसके अलावा इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिला करके ना हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही भून लेना है। अब इसे ज़्यादा नहीं, बस छः से सात मिनट के लिए भुनेंगे और छः से सात मिनट के बाद जो हमारा मेथी और आलू का सब्जी है वो बन करके तैयार हो चुका है। आप इसे रोटी, चावल, पराठे किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है। बहुत ही कम सामान में और कम समय में बन करके तैयार हो जाता है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आई होप आज की ये रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। और जाने से पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारी चैनल Onlyvegrasoi को SUBSCRIBE नहीं किया तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारी चैनल Onlyvegrasoi को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आने वाली नई मज़ेदार रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती हूँ ऐसी ही किसी दूसरी मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching this video. Stay happy, stay healthy and stay connected.